ओम शांति। स्नेह और शक्ति की मूर्ति, सरलता और गंभीरता की मूर्ति, dadihridyamohini जी, जिन्हें हम दादी गुलजार जी के नाम से जानते हैं। 11 मार्च 2023 को दादी जी की द्वितीय पुण्य स्मृति दिवस है। तो हम सभी भाई बहनों की ओर से दादी जी को सत सत नमन। दादी हम बच्चों के प्रति निस्वार्थ स्नेह रखती थी, सदा यही आशा करती थी कि सब बच्चे बाप समान बन जाएं। बाप समान बनाने के लिए दादी जी ज्ञान के गुह्य रहस्यों को ज्ञान सागर के तले में जाकर ज्ञान से मक्खन निकालती थी और हम बच्चों को ऐसे रत्न देती थी जिन रत्नों को हम मनन कर, धारण कर, उनका स्वरूप बनकर बाप समान बन सकते हैं। तो ऐसी दादी जो शिव पिता परमात्मा की रथ बनी, अर्थात ब्रह्मा बाबा के अव्यक्त होने के उपरांत निराकार शिव बाबा ने दादी जी के तन का साकार माध्यम लिया और हम बच्चों को उनके द्वारा ज्ञान के गुह्य रहस्यों से अवगत, अवगत कराया। तो ऐसी दादी गुलजार जी के कुछ महावाक्य सुनेंगे जो दादी जी ने हम बच्चों को संपूर्ण संपन्न बनाने के लिए सुनाए। दादी जी ने हम सभी भाई बहनों के लिए बाप समान स्थिति कैसे बनाएं, उसके लिए अनेक योग की स्टेजेस बताई। दादी कहती, हम सभी बाबा के बच्चे सदैव यह सोचते हैं कि हम हरेक को बाप समान बनना है और वही बाप दादा की हम सभी बच्चों में शुभ आशाएं हैं। तो बाबा ने भिन्न भिन्न रूप से हम सबका अटेंशन खिंचवाया है कि तुम सभी बच्चे बाप समान बनो और सभी ब्राह्मणों के मन में यह उमंग है कि जो बाबा कहता है वह हम करके दिखाएंगे। तो अब ये बाबा की शुभ आशा कि मेरे बच्चे मेरे समान बने, यह पूर्ण कैसे होगी? इसके लिए हर एक पुरुषार्थी अपनी अपनी रीति से पुरुषार्थ तो कर रहे हैं, लेकिन पुरुषार्थ में विशेष अटेंशन क्या रखें जिससे हमारी अव्यक्त स्थिति ज्यादा समय रहे।
तो हम सबने बाप समान बनने का लक्ष्य रखा है। बाप समान बनना माना अव्यक्त फरिश्ता बनना, क्योंकि ब्रह्मा बाप इस समय अव्यक्त फरिश्ते के रूप में है। और दूसरा बाप समान बनना अर्थात निराकार आत्मा समझ, इस शरीर में प्रवेश कर कर्म करने वाला बनना, क्योंकि निराकार शिव बाबा इस समय जो पार्ट बजा रहे हैं वह सिर्फ निराकार का पार्ट नहीं बजा रहे, लेकिन निराकार साकार में प्रवेश हो अपना पार्ट बजा रहे हैं। ऐसे निराकार सो साकार में आकार आकर पार्ट बजाना, इसके लिए बाबा कहते बच्चे जैसे मैं अवतरित होता हूं तो मैं समझता हूं कि मेरा शरीर नहीं है, लेकिन मैं यह शरीर लोन लेकर पार्ट बजाने के लिए आता हूं और फिर चला जाता हूं। जैसे मैं अपना शरीर नहीं समझता हूं, लेकिन मैं समझता हूं कि मैं अवतरित हुआ हूं, इसी रीति यदि निराकार बाप समान बनना है तो हम भी यही अभ्यास करें। ब्राह्मण बनते ही जो मन से पहला वायदा किया कि आज से ये तन, ये मन, ये धन जो भी है वह सब तेरा है, तो जो चीज जिसको दी जाती है उसकी हो जाती है। तो पुराना दुख लेने वाला मन हमने बाबा को दे दिया, बाबा ने परिवर्तन करके हमको कितना बढ़िया खुशी वाला मन दे दिया। तो जब कहा कि तन भी तेरा, तो तुम्हारा तो रहा ही नहीं। अब मैं जैसे भी शरीर को चलाने के लिए डायरेक्शन दूं वैसे इसे चलाओ। सदा यही समझो कि मैं आत्मा बाबा के दिए हुए लोन के शरीर में प्रवेश होकर सेवा के लिए निमित्त हूं। तो जब आपको यह स्मृति रहेगी कि मेरा नहीं है, यह लोन लिया हुआ शरीर है, तो फिर मेरे मेरे में जो फंसते हैं, मेरे के कारण देह अभिमान ज्यादा आता है। तो जब मेरा फाउंडेशन ही खत्म हो गया तो देह का भान क्यों आएगा? तो देह मेरी है ही नहीं, बाबा ने टेम्परेरी दिया है, मैं ब्राह्मण आत्मा हूं। शूद्र आत्मा मर गई, तो जब शूद्र जीवन से मर गए, नया जीवन हो गया, तो यही समझो कि मैं ब्राह्मण आत्मा अवतरित हुई हूं बाबा के दिए हुए लोन के शरीर में। तो फिर बाबा तो फिर बाप समान स्थिति हो जाएगी। तन लोन पर बाबा ने दिया, लेकिन मैं तो आत्मा ही हूं ना, आत्मा तो निराकार है। तो जैसे शिव बाबा निराकार है वैसे मैं आत्मा भी निराकार हूं, ब्राह्मण आत्मा हूं। जब ये स्मृति रहेगी तो हम निराकार बाप समान हो ही जाएंगे। अवतार माना ऊपर से उतरे हुए, और अवतार आते हैं श्रेष्ठ धर्म की स्थापना के लिए। कभी भी कोई अवतार बुरा काम करने के लिए नहीं आता। हम ब्राह्मण भी धर्म स्थापन के लिए, विश्व परिवर्तन का कार्य करने के लिए अवतरित हुए हैं। यह स्मृति आपको स्वतः ही निराकार बाप समान बनाएगी। सिर्फ स्मृति को चेंज करो, स्मृति से वृत्ति चेंज हो जाएगी। फाउंडेशन है स्मृति। जैसी स्मृति होगी वैसी स्थिति होगी, जैसी वृत्ति होगी। तो हम अपने को समझें कि यह भी लोन लिया हुआ मेरा शरीर है, निमित्त बाबा ने सेवा अर्थ दिया है, यह मेरा नहीं है। जहां मेरापन नहीं होता वहां कभी भी ममता नहीं होती, वृत्ति में चंचलता नहीं होती। मेरे पन में मोह भी होता है, लोभ भी होता है, अहंकार भी होता है। जब मेरा खत्म हो जाता है तो मोह भी नहीं होता, लोभ भी नहीं होता और अभिमान भी नहीं होता। मेरे का ही अभिमान होता है। इसलिए बाबा ने हमारी स्मृति ही चेंज कर दी। स्मृति आ गई कि मैं आत्मा हूं। कई हैं जिनको योग में बैठने के टाइम खुशी नहीं होती। योग में बैठते हैं अच्छा लगता है, अशरीरी बनते हैं, संकल्प विकल्प खत्म होते हैं, शांति का अनुभव होता है, लेकिन खुशी नहीं होती, क्योंकि सिर्फ यह समझकर बैठ जाते हैं कि मैं निराकार आत्मा हूं। लेकिन निराकार आत्मा होते भी मैं कौन सी आत्मा हूं? ऊंचे ते ऊंचे, ऊंचे ते ऊंची आत्मा हूं, पद्मा पदम भाग्यवान आत्मा हूं, डायरेक्ट बाबा से पैदा हुई ब्राह्मण आत्मा हूं। यह नशा भी रखो, यह खुशी की पॉइंट भी रखो। सिर्फ निराकार आत्मा समझेंगे तो थक जाएंगे, नील में चले जाएंगे, मजा नहीं आएगा। आपको दो घंटा योग में बैठने के लिए कहेंगे तो पंद्रह बीस मिनट तो निराकार होकर बैठेंगे, फिर नील में चले जाएंगे, खुशी नहीं होती। जहां खुशी होती है वहां टाइम का पता ही नहीं होता।
अगर खुशी ना हो, बिल्कुल सन्नाटा हो, नील की स्टेज हो, तो थकावट बहुत जल्दी आती है। कोई बात रमणीक हो रही हो, कल्चरल प्रोग्राम हो रहे हो, तो उसमें दो घंटे भी बैठेंगे तो पता नहीं पड़ेगा, और योग में बैठेंगे तो थकावट लगेगी, झुटके खाने शुरू हो जाएंगे। कारण क्या? हमारा योग कोई सूखा योग नहीं है। निराकार हूं, लेकिन निराकार की क्वालिफिकेशन बाबा ने जो भरी है वह भी याद रहे। तो मैं कौन सी आत्मा हूं? सिर्फ निराकार आत्मा हूं यह नहीं सोचो, लेकिन श्रेष्ठ ब्राह्मण आत्मा हूं। ब्राह्मण माना ऊंची चोटी। कभी यह सोचो कि मैं आत्मा पद्मा पदम भाग्यवान आत्मा हूं। मेरा भाग्य बनाने वाला डायरेक्ट भाग्य विधाता है। मैं भाग्य विधाता का बच्चा हूं। कभी यह सोचो कि मैं फरिश्ता सो देवता बनने वाली आत्मा हूं। कभी यही सोचो कि मैं विजय माला के मणके वाली आत्मा हूं। तो योग में कभी बोर नहीं होंगे। यदि एक घंटा आप योग में बैठेंगे तो एक घंटा बीज रूप नहीं हो सकते। स्टेजेस चेंज होती हैं, नीचे आ जाते हैं तो समझते हैं शायद मैं योगी आत्मा बनने वाली नहीं हूं। बीज रूप स्थिति में नहीं टिके टिकते तो फरिश्ता रूप में रहो। बाबा ने एक बहुत अच्छी बात सुनाई थी कि योग में रहना है, भोगी नहीं बनना है, विस्मृति में नहीं आना है, स्मृति में रहना है। लेकिन बाबा ने योग की चार स्टेजेस की लकीर हमको खींच कर दे दी है, इससे बाहर नहीं जाना। जैसे हमारे ब्राह्मण जीवन की जो चार धारणाएं हैं, पढ़ाई की चार सब्जेक्ट हैं, उसी अनुसार हमारी मर्यादाएं हैं। तो जैसे मर्यादा की लकीर हमारी बनी है, इसी तरह बुद्धि के लिए, योग के लिए भी मर्यादा की लकीर बनी हुई है। ऐसे नहीं बीज रूप स्थिति बनाने की मेहनत में ही पूरा समय चला जाए और युद्ध करते करते ही सफेद लाइट हो जाए। यदि आप यही सोचते रहो कि आज तो योग लगा ही नहीं, यह तो ऐसा हो गया कि ना माया मिली ना राम, दुविधा में ही टाइम चला गया। तो हमको ऐसा नहीं करना है, क्योंकि बीज रूप स्थिति में स्थित होने के लिए सारे दिन की दिनचर्या का कनेक्शन है। अगर सारे दिन की दिनचर्या शक्तिशाली नहीं होगी तो आप बीज रूप अवस्था में स्थित होने की कोशिश करेंगे तो भी नहीं हो सकते। जैसे समझो कोई बहुत कमजोर है, उसकी टांगे चल ही नहीं सकती। वह सोचे कि मैं चौथी मंजिल तक चढ़ जाऊं तो उसका क्या हाल होगा। जो थोड़ा बहुत चल सकता था वह भी बैठ जाएगा। इसी रीति से अगर मैंने, अगर मेरे सारे दिन की दिनचर्या शक्तिशाली नहीं है, योग युक्त नहीं है, और मैं अमृत बेले उठकर बीज रूप स्थिति की कोशिश करूंगी तो कभी नहीं होगी। युद्ध में ही टाइम चला जाएगा। यदि आपकी सारे दिन की दिनचर्या बहुत अच्छी रही है, फिर आप अमृत बेले बीज रूप स्थिति की कोशिश करते हो, लक्ष्य रखते हो तो हो जाएगी, लेकिन वो भी सारे टाइम नहीं होती है। स्थिति चेंज होती है। चेंज होकर फिर किस स्थिति में रहें, उसके लिए बाबा ने हमको और भी तीन स्टेजेस बता दी हैं। वह तीन स्टेजेस कौन सी हैं? पहला नंबर है बीज रूप, दूसरा नंबर है अव्यक्त फरिश्ता स्थिति, तीसरा नंबर की स्थिति है ज्ञान का मनन। ज्ञान का मनन करते स्वदर्शन चक्रधारी बनो, अर्थात स्व को उस स्थिति में स्थित करो। मानो हम कहते हैं सतयुग, तो सतयुग की हमारी क्या स्टेज थी, उस संस्कार को इमर्ज करो। आत्मा में रिकॉर्ड तो भरा हुआ है, देवता बनने का पार्ट हमने अनेक बार बजाया है, तो वो देवताईपन का जो संस्कार हमारी आत्मा में भरा हुआ है, उसी लाइन में स्मृति की सुई रखो तो वही लाइन बजेगी। इस रीति से स्मृति स्वरूप बन जाओ, यानी उस स्थिति में स्थित हो जाओ। देवताई संस्कार को इमर्ज करो, उस स्वरूप में स्थित हो जाओ, उस संस्कार को इमर्ज करो, उस खुशी का अनुभव करो। बाकी सतयुग में हम देवता थे, यह कोई बड़ी बात थोड़ी ही है। तो बाबा कहते हैं ज्ञान का भी जो मनन करते हैं तो इसी विधि से करो। मानो बाबा कहते हैं चारों ही संबंध से अपने को जज करो बाप के रूप में। तो बाप और बच्चे का संबंध क्या होता है, उस अनुभव से चले जाओ। ऐसे नहीं कि बाबा तो मेरा बाबा है ही, मैं तो बच्चा हूं ही, लेकिन उस स्वरूप में स्थित हो जाओ। मैं बाप की रीति से शिव बाबा को याद कर रही हूं। शिव बाबा मेरा बाबा है, शिव बाबा मेरा बाबा है। यह तो जैसे राम राम कहते हैं ऐसे हो गया, लेकिन बाबा है तो बाप और बच्चे का संबंध क्या?
उस और उस संबंध से हमको क्या प्राप्ति होती है, बाबा मेरा क्या है, उसकी महिमा में, उसके गुण में, उसकी प्राप्तियों में खो जाओ। इसी रीति से जो बात बाबा ज्ञान की बोलते हैं उसके मनन में जाना, माना उसकी गुह्यता में जाकर उन एक एक पॉइंट का अनुभव करना। कोई भी पॉइंट को मनन करने की विधि के पांच शब्द हैं: क्या, क्यों, कौन, कब और कैसे। क्या, कौन, क्यों, कब और कैसे। जैसे बच्चों को ऐसे अर्थात निबंध देते हैं लिखने को, तो इन पांच शब्दों में ऐसे बन सकती है। भाषण भी इन पांच शब्दों से तैयार कर सकते हैं। आप किसी भी टॉपिक पर इन पांच शब्दों से उसका मनन करो तो आपको आदत पड़ जाएगी, फिर आपको सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कोई सागर के तले में चला जाए और उसे रत्न ही रत्न दिखाई दें तो स्थिति कैसी होगी, इसी रीति से आपको बाबा का ज्ञान मनन करने से ऐसे लगेगा जैसे रत्नों की कोई खान खुल रही है। और जब रत्नों की खान आपके मन में इमर्ज होगी तब खुशी होगी, और खुशी है तो थकावट आ नहीं सकती। तो तीसरी स्टेज मनन की है, रिपीट नहीं करना लेकिन मनन करना। और चौथी स्टेज है बाबा से रूहरिहान। तो जब बीज रूप स्टेज में स्थित नहीं हो सकते तो इन तीन स्थितियों में से किसी ना किसी स्टेज में स्थित हो जाओ, टाइम नहीं लगाओ। युद्ध में दिमाग भारी हो जाएगा। फिर कहेंगे योग में बैठे तो माथा भारी हो गया, पहले और ही ठीक रहते थे, काम काज में और ही अच्छे रहते थे, योग में बैठने से टायर्ड हो गए, सिर में दर्द हो गया। इसका कारण है हठ से स्थिति बनाना, लेकिन हठ तो हमारा योग ही नहीं है। इसलिए बाबा कहते हैं कि इन चार स्टेजेस के मर्यादा के अंदर रहो, इस लकीर से बाहर नहीं आओ, यानी रूहरिहान करो। कभी-कभी मनुष्य की ऐसी मूड होती है जो रमणीक बात अच्छी लगती है। कोई भी सीधी ज्ञान की भी बात करेंगे, बढ़िया बात भी करेंगे, लेकिन मूड रमणीक होगी तो आप कहेंगे कि देखो अभी यह गुह्य ज्ञान सुनाने आए हैं। सारा दिन गुह्य ज्ञान सुनना है क्या?
इसलिए वेराइटी अनुभव करो। मान लो आप रमणीक मूड में हैं, आपको रमणीकता पसंद है और आप अभ्यास कर रहे हैं बीज रूप होने का, तो जरूर मेहनत लगेगी। इसलिए उस समय रूहरिहान करो, बाबा से मीठी मीठी दिल की बातें करो। बाबा जब उनका रेस्पॉन्ड देगा तो बहुत खुशी होगी। ऐसे भिन्न भिन्न समय में वेराइटी स्टेजेस का अनुभव करते रहो तो निरंतर योगी बन जाएंगे, बाप समान बन जाएंगे।